आई ये बात कर लेते हैं नेक्स कॉलर से हमारे साथ गीता है जार खंड से स्वागत है आपका गीता अदर्व बात बात हो जा रहा है तो उनी के माद्धे हम आप से जुड़े हैं अच्छा बहुत बहुत बता देखिते हैं नो करो उनका बताया वनका बताए ते वही नुका वह बता देखिते हैं कि चलते हैं बहुत कुछ फाइदा होते आ रहा हैं किस बीमारी में क्या इस्तमाल किया आप भी शेयर करिए पूरा इंडिया आपको सुन रहा है नैशनल चैनल पर रहे हैं आप भी अपना एक्सपिरियंस शेयर कर लीजे ताके लोगों को और ज्यादा विश्वास हो सके जैस झास हम कर बाया रहा है विश्वास है करने हैं कि मेरा आक भात भी रहा शेयं है उद्सक्राइब संच दीर को नैएंगए मेरा इन ट्रूत में घूमला पन पर ऊसंधा आप नहीं हूं हम काम करते हैं नहीं मोटिका कश्र मोट्य कां करते हैं पानी लग जाता है ठीक है ठीक है आज देखी कितने अच्छे अच्छे पैसे अपना शेयर कर रहे हैं मुझे अच्छा लग रहा है आप लोगों से बात करके और हलाकि इतना वक्त नहीं होता कि इतनी लगी बात की जाए लेकिन बहुत शुक्री है आपका फीड़बेक देने का आपका जो आँख का मसला है इसमें एक गिलास गाजर का जूस रोज पिया करिये मुझे अमीद है कि आपको फाइदा मुम्किन है एक महिना कोशिश कर लीजे और इसके बारे में दवाईयां भी आती हैं और आप बहुत महनती लेड़ी हैं अपने हाथ से अपना काम करके अपना गुजारा करती हैं मैं ऐसे लोगों को सलाम करता हूँ और पैड़ दर्द के लिए आप गौन सिया मंगा लिजे एक आदा गिराम सुबह आदा गिराम शाम खाने के बाद खाईये मुझे अमीद है कि ये 100 गिराम आप ले लेंगे तो उसके खतम होने से पहले आपकी समस्या का निदान मुमकिन है नेक्स्ट कॉल है विमलेश बारबंकी से स्वागत है आपका बताईये सवाल कीजिए इस इस बारे मुझानकारी देना साथ एज बताईये अपनी उम्र और कप से है तकलीफ ये पचास साल उमर है तिन चार साल से है देखिए इस उमर में पचास साल में हमारे जिसम में बड़े परिवर्तन होते हैं इसमें हमारे जो पार्ट्स हैं वो थोड़े त्रेड़े मेड़े हो जाते सुकड़ने लगते हैं हर बड़ा पार्ट जो में पार्ट होता है उसमें मैदा भी है आते भी है किड्नी भी है ल प्रूस रखने के लिए हर शक्स को इस उमर में किसी इलाज की जरुवत पड़ती है तो इलाज बहुत आसान है आपके किच्छन से तालुख रखता है धनिया सौफ सौट अजवाइन जीरा धनिया सौफ सौट अजवाइन जीरा और गौन मौरिंगा सौट गराम खरीदें पाउडर बनाएं सबको मिलाकर और एक चमश सुबा एक चमश शाम पानी के साथ खाएं और दिन में पांच बार गरम पानी पिया करें तो आपकी ये समस्या का हल होना मुम्किन है आई ये बात कर लेते हैं नेक्स्ट कॉलर से जी नमस्कार स्वागत है आपका दो साल से हम अपने पती को दे रहे हैं सुगर का दवाई तो उसमें गुर्मार बुटी है और चोटा हर और मंग्रेला और सब मिला के माने जिस्ता पता से हैं सब दवाई हम देते हैं उसमें करॉंच भी मिला देते हैं जामून कबीजा मिला देते हैं सब मिला के हम साल बार बहुत अराम हैं बाहर का दवाई एक जड़ा से भी नहीं देता है इनको खाने के लिए और पीसी तो हम दस किलो मंगा के रखें उसको भूंचते हैं पीस के खलका उला देते हैं उलाने के बद पीस पास के उसको जैसे सोबह साम दो बस मने हम इंको देते रहते हैं मेरी पेटी का भी है कि पुरा पीठ में खुजली होता जाना हो जाता रिएक रंग नहीं है जैसे मुझा को गोर है पैर तिसना सुन्दर है लेकिन ना पेट ठीक है ना पीट इसका सुन्दर है और ऐसी सब्सक्राइब और मेरा बेटा है वो अठारा सान का उसका है बढ़ता ही नहीं है एकदम पतला दूबला है रिखाता भी ठीक है लेकिन चिच्चिडापन बहुत हो नहीं ठीक आज जो लोग से बात हो रही है वो सब अपने पराने पिशेंट हैं और बलकुल कभी बात नहीं हो पाई आज बात होगी दरसल मुझे से बात नहीं हो पाती है लेकिन मेरे बताए हुए नस्खे पर वो सब लोग काम करते बहुत शुक्रिया आपने साजा किया अपनी बात और आपके पती के लिए आपकी मेरी बताए हुई दवा शुगर की कामियाब रही किसी की शुगर की दवा का अगर बहुत तेज चाहिए जैतुन का सिर्का इस्तमाल कर सकते हैं दिन में दो बार दो दो तीन तीन चमच तो अच्छी अच्छा होता है शुगर की बहुत सारी दवाएं हैं और जो कामियाब है मैं आप से शेयर करता हूँ बच्ची का आपका शाद फोन आया था भी जो जिसका चेहरा विशाद वो ही बच्ची थी जिसने का था मेरे कई रंग है तो मैंने आपकी बच्ची को नस्खा बता दिया है जिससे उसका रंग अच्छा हो जाएगा और एकसा हो जाएगा और जिस बच्चे की सेहत नहीं मनती है उसको आप एक जूस बनाईए और वो यह है कि केला, कजूर और अंजीर, दूद, इसका जूस बना लीजे और दिन में एक कमस कम एक बार या एक से जादा बार पिलाया करिए बच्चे की सेहत ठीक होना मुमकिन है नेच्ट कॉलर है मुकेश जारखन से हमारे साहत आथ, सब्सक्र करने अधा निकलता नहीं है और पही जया करता है खहना खाते है झालता कि बात्व में या दो चालता है ठीक है ठीक है एज बता दीजे अपनी एज फिफ्टी प्लस को ये परिशानी आ जाती है और फिर वो तरह तरह के चुरन और ये सब काते हैं और अगर जानकारी कम हो तो और वो नुखसान देने लगते हैं देखिए एक बड़ा अच्छा नस्का और वो आप बना लीजे घर में देखिए चार सो गराम अलसी लीजे सस्ती आती है और साफ करके हलका सा भून लीजे थोड़ा सा भून ना हैं और चाहें तो इसका पौडर बना लें और दात हो तो ऐसी चबा के भी खा सकते हैं चार सो गराम अलसी, सो गराम गौन मौरिंगा इनको पाउडर बना कर रखें और एक चम्मच सुबा, एक चम्मच शाम खाने से पहले पानी से खाया करें और पांच बार पांच बार आपको गरम पानी पीना है खुब ऐसा गरम हो कि मैं खुद भी पीता हूँ ये पानी सेहत अच्छी रखने के लिए सब को कुछ ना कुछ करना पड़ता है जिसे चाय पीते हैं ना इतना गरम पानी कि उसके ले लेके आप पांच बार पीजें आप देखेंगे अगर आज से आपने शुरू किया तो कल से आपको उसका रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा और ये मैटरियल जो मैंने बताया है आपको पांच चो ग्राम ये खतम होने से पहले आपके रोग आपसे रुखसत हो सकते हैं अगली कॉलर है सरीता दिल्ली से हमारे सास वागत है सरीता आपका नमस्कार जी मुझे अपने हस्बेंट के लिए बात करनी है जी जी बताये सरीता जी नमस्कार सर जी आदाब सर हस्बेंट को कॉलिस्टरोल काफी रहता है और गुटनों में भी दर्द होने लगा है सरीता जी आप मेरी बात गौर से सुनना पैन कापी है आपके पास हाँ जी ले रख रहे हैं अच्छा देखिए एक निस्खा और ये तीन चार काम करेगा जो आपके पती देव को बिमारिया है और ये आप पर भी काम करेगा हर उस आदमी पर जिसका कॉलिस्टॉल बलड प्रेशर हाट ब्लॉकिज हाट की रगों में चर्बी जम जाती है उसे हाट ब्लॉकिज कहते है तो आप लिखने और वो खुद बनाना खुद इस्तिमाल करना और आप देखेंगी कि ये बड़े-बड़े नस्खों पर भारी है मैंने जिसको भी बताया उसको उपर वाले ने फायदा दिया आप भी उपर वाले से मदद मांगे लीमू लीमू जो है इसका एक लीटर जूस निकाले अपने घर में तैयार शुदा बिलकुल कोई चीज नहीं लीमू का एक लीटर जूस निकाले अद्रक का एक लीटर जूस निकाले और लेसन का एक लीटर जूस होना चाहिए ये तीन जूस हो गए अब इसमें जैतून का सिर्का लिख लीजे ओलिव का सिर्का आता है जैसे ओलिव ओयल आता है ऐसी ओलिव का सिर्का आता है ओलिव विनेगर एक लीटर ये लीजे इन सब को मिला दीजे अच्छा इसे चाय तो आफ रीज में रखे हैं चाय बाहर रखे हैं ये खराब नहीं होगा कब पूरी जिन्दगी खराब नहीं होता ये इसमें ये तासीर है तीन चम्मच दो या तीन चम्मच तीन चम्मच वैसे ठीक है सुबह नाश्ते के बाद और तीन चम्मच रात को खाने के बाद इसे जो प्री डाइबेटिक लोग हैं उनको डाइबेटिस नहीं होती ठीक भी हो जाती है प्री डायबिटिक वो है जिनको होने वाली है उसको प्री डायबिटिक कहते है अच्छा कॉलिस्टाल का यह दुश्मन है जहां भी कॉलिस्टाल है बैट कॉलिस्टाल उसको यह चुन-चुन के निकालता है यहां तक के दिल की रगए दिल के आसपास की चर्बी दिमाग की च चर्बी सब चर्बी को यह दुश्मन है और निकाल देता है और फाइदे बन पहुत है और एनर्जी आ जाती है जिसम में और दर्द वगेरा में भी फाइदा मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर हैं बलवीर हरियाना से हमारे साथ स्वागत है बलवीर आपका जी जी बलवीर जी इस अच्छा अच्छा एज बताईए अपनी और कोई रोक तो नहीं इसके अलावा इसके लावा और तो कोई नहीं है यहां पोटी एट है जी ठीक है ठीक है ठीक है अच्छा देखिए खाने में आप की पतनी से कहता हूं कि अद्रक लेसन और जीरा ज्यादा इस्तिमाल करें या स्काई पेस्ट बना ले और वो चटनी की तरह गाओं में तो रोटी पे लगा लेते ना चटनी ऐसे लगाके और फिर खाते यह खाया करिए और एक नारियल पानी रोदाना पीना है आपको और आदा गिराम गौन मौ मौरिंगा का गौन आता है असली लेना नकली भी मिलते हैं गौन मौरिंगा आदा गिराम एक नारियल पानी के साथ आपको खाना है रोदाना एक बार आपका ठीक होना मुमकिन है नेक्स्ट कॉलर है हरी हर विवारी से हमारे साथ स्वागत है आपका माम नमस्कार मैं नाम सर्व माम हरी हर मैं मिभुआडी से बूल ला हूँ नमस्कार जी डक्साद 4 शाल मेरा उमर है सर मैं प्राइबेट जो में काम कर रहा हूं डक्साद में बच्पन से एक बैमारी थी मैं कभी घर पे नहीं बताया जाना कभी टेस्ट किया, उरीन में कभी को आज जलन होती थी, अब 20-25 मिंटा ड्रप-ड्रप करता था, लिकिन 6 मेना में एक साल में होती थी, सर, अब 40 सल उमर होगी या साधी उदस्टार होगी, मैंने कभी टेस्ट नहीं करा है, मेरे घर पी भी टगता है, कि शुब बताया हैं, कि अग्छान में स्टयाँ था, उन्हें ने यह सजेशन दिया, यह रिपैरेबल नहीं है, आपको कोई तकलीप भी नहीं है, बाके मेरे धक्सा यह कोई तकलीप नहीं है, मैं तो बाइच्छान से वलता संट किया, उरीन की प्रॉबल नहीं है, लेकिन हां, जब आपक कि कोई सिंटम आएगी तब ही आप उसको इस रिप्लेश में असरी उसको निकाल सकते हैं और राज एक तो किड्निय आपकी बिल्कुल फंडे परसंट कर रहा है रक्सा में चाहता हूं कोई घरेली उपाय है जैकि मैं आगे फ्यूचर पढ़ाय में कुछ उसको बचा सकता हू ये पता भी चल जाता है और देर हो गई थोड़ी कोई बात नहीं देगे ये जो कुछ है ये बचा रहे ये काफी है और अभी वाकई कोई मैडिसीन या कुछ देना ठीक नहीं है एक एक विनेगर आता है वो आप रात को रोजाना दो चमच दो टू टू टी स्पून एक गि कर सोया करें तो आप किड्नी साफ रहेगी और कोई उस पर परिशानी नहीं आने वाली बस रोजाना एक बार और उसका नाम है अलो वीरा का सिरका आता है सिरका समझते हैं आप अलो वीरा का एक सिर्का आता है जो जायके में खटा होता है और पानी में मिलाकरे रहे बहुत तेज होता है और अलो वीरा वेनेगर है याद रखिए और बहुत आसानी से आप अपनी जिंदगी सेहत के साथ गुजारा कर सकते है